चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में दिए हुए बेल आइकन पर क्लिक करें, ऑप्शन में ऑल पर क्लिक करके ओके करें ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम and welcome to taste of life. आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी पेरी बाइट्स। इसे चिली बाइट्स भी कहते हैं, चीज़ी चिली बाइट्स भी कहते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, तो आइए इसके इंग्रेडिएंट नोट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 10 जर्मन हरी मिर्चें। ये बड़े साइज़ की होती हैं और तेज़ नहीं होती हैं ये। फिलिंग के लिए हमें चाहिए एक चिकन ब्रेस्ट पीस। इसे हमने हाफ टी स्पून नमक डालकर बॉईल कर लिया और श्रेड कर लिया है। 100 gram cheese, 1/4 cup mayonnaise, 1 tablespoon chilli sauce, half teaspoon कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून पिसी हुई काली मिर्च, 1 टेबलस्पून लेमन जूस। कोटिंग के लिए हमें चाहिए 1 कप मैदा, आधा कप कॉर्नफ्लावर, 1 कप ब्रेड क्रम्स, 1 फिटा हुआ अंडा, हाफ टी स्पून नमक। ऑयल चाहिए फ्राइंग के लिए। अब हम हरी मिर्चों को बीच में से कट लगाकर इनके बीज निकाल लेंगे। अब हमने सारी हरी मिर्चों को बीच में से कट लगा के बीज निकाल लिए हैं। अब हम फिलिंग तैयार करेंगे और इसके लिए एक बोल में हम लेंगे चिकन। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चीज़, मेयोनीज, कुटी हुई लाल मिर्च, काली मिर्च, चिली सॉस, lemon juice. अब इन तमाम चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिलिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम इन्हें मिर्चों में फिल करेंगे। अब हम मिर्चों में फिलिंग करेंगे। और इसको अच्छी तरह से बंद कर लेंगे। मिर्चों की फिलिंग हो गई है। अब हम कोटिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक बोल में मैदा लेंगे, कॉर्नफ्लोर, अंडा लेंगे, नमक लेंगे और हस्बे ज़रूरत पानी डालकर इसे मिक्स करेंगे। अब ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब कोटिंग हमारी तैयार है। अब हम मिर्चों की कोटिंग करेंगे। इसके लिए हम सबसे पहले मिर्चों को बैटर में डिप करेंगे और उसके बाद हम इसको ब्रेड क्रम्स लगाएंगे और इसको प्लेट में रख देंगे। जी, तो Peri Bites की कोटिंग हो चुकी है। अब हम इन्हें 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि ये सेट हो जाएं और फिर हम इसको करेंगे फ्राई। अब हम कढ़ाई में तेल डालकर गरम करेंगे। ऑयल गरम हो गया है। अब हम इसमें मिर्चों को डालकर गोल्डन कलर आने तक डीप फ्राई करेंगे।
ये देखें, Peri Bites बहुत अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। अब हम इनको एक प्लेट में एब्जॉर्बिंग पेपर रख के निकाल लेंगे और बाकी की Peri Bites को भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे।
जी, तो मज़ेदार से Peri Bites तैयार हैं। इस रेसिपी को आप इफ्तार में ज़रूर बनाइए और एंजॉय करें। रेसिपी अच्छे लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अपना बहुत ख्याल रखें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें।